हेलो दोस्तों, TECHSUP TOOLZ में आपका बहुत ज़्यादा स्वागत है। दोस्तों अगर आप एक दुकानदार हैं, एक सेलर या मर्चेंट हैं, तो molwol एप्लीकेशन आपको देती है मौका अपने स्टोर को online store बनाने का। जी हाँ दोस्तों, अब आप अपनी दुकान को एक ऑनलाइन दुकान बना सकते हैं। यहाँ पे आप अनलिमिटेड प्रोडक्ट ऐड कर सकते हैं, साथ ही साथ अनलिमिटेड कैटलॉग भी बना सकते हैं और ये सब बिल्कुल मिलता है आपको फ्री में। जी हाँ दोस्तों, molwol एप्लीकेशन आपसे कोई भी चार्जेस नहीं लेती है। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मेरी आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लास्ट तक देखें, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आपको molwol एप्लीकेशन कैसे इंस्टॉल करना है, कैसे उस पर अपना अकाउंट बनाना है, कैसे अपना स्टोर बनाना है, प्रोडक्ट को कैसे ऐड करना है, प्रोडक्ट कैसे शेयर करना है, साथ ही साथ ए टू जेड ट्यूटोरियल और यहाँ पे जितने भी आपके डाउट हैं वो सारे डाउट भी क्लियर हो जाएंगे। दोस्तों सबसे बड़ा डाउट मैं आपका क्लियर करना चाहता हूं कि molwol एप्लीकेशन एक मेड इन इंडिया एप्लीकेशन है। जल्दी से चलते हैं हम अपने मोबाइल में और देखते हैं कि molwol एप्लीकेशन को कैसे इंस्टॉल करना है और कैसे अच्छी तरह से यूज करना है।
सबसे पहले आपको अपने प्ले स्टोर में जाके molwol एप्लीकेशन को सर्च करना है, जिसका कुछ ऐसा लोगो है। इस एप्लीकेशन को आप मेरे डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक से भी इंस्टॉल कर सकते हैं। इंस्टॉल करने के बाद आपको ओपन पे क्लिक करना है। ओपन करने के बाद दोस्तों आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। यहाँ पे आप अपने मोबाइल नंबर से अकाउंट बना सकते हैं या फिर अपने जीमेल अकाउंट से भी अकाउंट बना सकते हैं। तो यहाँ मैं अपने मोबाइल नंबर से अकाउंट बनाता हूँ। मोबाइल नंबर को एंटर करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे एंटर करना है कंटिन्यू विद ओटीपी पे। तो यहाँ मैं सिंपली एंटर करता हूँ। यहाँ पे एंटर करने के बाद दोस्तों आपके मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी आएगा, जो कि आपको यहाँ पे एंटर कर देना है और उसके बाद वेरीफाई ओटीपी पे क्लिक करना है। तो दोस्तों यहाँ से आप देख सकते हैं कि मैंने अपना ओटीपी एंटर कर दिया है। उसके बाद मैं वेरीफाई ओटीपी पे क्लिक करता हूँ। अब यहाँ से मेरा मोबाइल नंबर वेरीफाई होगा। मोबाइल नंबर वेरीफाई होने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको अपना पहला नाम डालना है, उसके बाद यहाँ पे अपना लास्ट नेम डालना है और उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको अपना ईमेल एड्रेस डाल देना है और उसके बाद साइन अप पे आपको क्लिक करना है। तो दोस्तों यहाँ से आप देख सकते हैं कि मैंने अपने यहाँ पे फर्स्ट नेम डाल दिया, उसके बाद यहाँ पे लास्ट नेम, उसके बाद यहाँ पे भी मेरा व्हाट्सएप नंबर आ रहा है, उसके बाद मैंने यहाँ पे अपना ईमेल एड्रेस डाल दिया और उसके बाद मैं साइन अप पे क्लिक करता हूँ। तो सिंपली यहाँ मैं साइन अप पे क्लिक करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे डालना है अपना बिजनेस नेम, जो भी आपका बिजनेस है, मतलब कि आपकी कोई दुकान है, जनरल स्टोर है, तो यहाँ पे आपको अपनी दुकान का नाम डालना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे क्लिक करना है आपको अपने एड्रेस के लिए। तो सिंपली सबसे पहले मैं अपनी दुकान का नाम डालता हूँ। दोस्तों यहाँ से आप देख सकते हैं कि मैंने अपना दुकान का नाम डाल दिया है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे click here to add address, तो सिंपली आपको यहाँ पे क्लिक करना है। यहाँ पे मैं सिंपली क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद ये आपसे कुछ परमिशंस मांगेगा जिनको आपको अलाउ कर देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मेरा एड्रेस आने लगा है। अगर आप इस एड्रेस को कॉपी करना चाहते हैं तो सिंपली आपको कॉपी दिस एड्रेस पे क्लिक करना है। उसके बाद अगर आप अपना ब्लॉक नेम, फ्लैट नेम यहाँ पे डालना चाहते हैं तो सिंपली यहाँ पे आपको क्लिक करके अपना फ्लैट नेम, ब्लॉक नेम डाल देना है और उसके बाद सेलेक्ट पे क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं कि अभी गेट स्टार्टेड आने लगा है, तो सिंपली आपको गेट स्टार्टेड पे क्लिक करना है। अब दोस्तों यहाँ से आप देख सकते हैं कि मेरा स्टोर जो है वो बन गया है। उसके बाद दोस्तों सिंपली आपको ऐड प्रोडक्ट एंड कैटलॉग पे क्लिक करना है। तो सिंपली यहाँ पे क्लिक करके आप अपनी गैलरी में पहुँच जाते हैं। उसके बाद दोस्तों आपको अपने जो प्रोडक्ट हैं उनकी इमेज को चूज़ कर लेना है और उसके बाद डन पे क्लिक करना है, सिलेक्ट करना है अपनी इमेजेस को। तो दोस्तों यहाँ से आप देख सकते हैं कि मैंने अपने प्रोडक्ट को ऐड कर लिया है। उसके बाद यहाँ पे मैं प्रोडक्ट नेम पूछा जा रहा है, तो यहाँ पे मैं बोया माइक डाल देता हूँ। तो यहाँ पे मैंने बोया माइक को चूज़ कर दिया। उसके बाद आप कितने रुपए में बेचना चाहते हैं, तो सिंपली मैं वन थाउजेंड पे क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद दूसरा भी मेरा बोया माइक है, तो यहाँ पे मैं बोया वर्जन टू डाल देता हूँ। तो यहाँ से मेरा वर्जन टू बोया आ गया है और उसके बाद इसका सेलिंग प्राइस जो है वो बारह सौ रुपये का है। तो यहाँ पे मैं बारह सौ कर देता हूँ और उसके बाद सिंपली आपको यहाँ पे मिलता है डन का ऑप्शन। तो सिंपली आपको डन के ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद आप देख सकते हैं कि यहाँ पे आपके प्रोडक्ट ऐड हो रहे हैं। प्रोडक्ट ऐड करने के बाद दोस्तों अब बात आती है प्रोडक्ट मॉडिफिकेशन की। तो सिंपली आपको प्रोडक्ट पे क्लिक करना है। प्रोडक्ट पे क्लिक करने के बाद दोस्तों आप देख सकते हैं कि यहाँ पे आपका प्रोडक्ट टाइटल आ रहा है। उसके बाद यहाँ पे आ रहा है सेलिंग प्राइस। उसके बाद यहाँ पे ओरिजिनल प्राइस मतलब कितने रुपए का था, तो यहाँ पे आप इसे एडजस्ट कर सकते हैं, जैसे कि मैं तेरह सौ यहाँ पे कर देता हूँ। उसके बाद पर पीस के हिसाब से आप प्रोडक्ट बेच रहे हैं, यहाँ पे आप चूज़ कर सकते हैं कि डज़न के हिसाब से बेच रहे हैं, मीटर के हिसाब से बेच रहे हैं, स्क्वायर फीट के हिसाब से बेच रहे हैं, तो वो अपना आप प्रोडक्ट के हिसाब से चूज़ कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको मिलता है कैटलॉग का ऑप्शन, तो मतलब आपका कौन से कैटलॉग में प्रोडक्ट आप ऐड करना चाहते हैं, तो सिंपली यहाँ पे क्लिक करके आप वो भी कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आती है साइज़ की बारी, मतलब अगर आप कोई टी शर्ट बेच रहे हैं, शर्ट बेच रहे हैं या फिर कोई साइज़ है जिसको आप यहाँ पे मेंशन करना चाहते हैं, तो सिंपली यहाँ पे क्लिक करके दोस्तों आप साइज़ डाल सकते हैं। Small, medium, extra large, large ऐसे करके आप साइज़ मेंशन कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे मिलता है आपको अवेलेबल इन कलर्स, तो यहाँ पे आप सारे कलर मेंशन कर सकते हैं जो भी प्रोडक्ट के कलर मेंशन हैं, जो भी अवेलेबल हैं आपके पास। उसके बाद यहाँ पे आती है एडिशनल डिटेल्स, मतलब यहाँ पे आप अपनी फैब्रिक या आपका क्या है, प्रोडक्ट की खासियत क्या है, वो सारी यहाँ पे मेंशन कर सकते हैं। उसके बाद आपके पास स्टॉक कितना है, यहाँ आता है अनलिमिटेड स्टॉक का ऑप्शन। अगर आपके पास लिमिटेड स्टॉक है, सौ है, दस है, पचास है, तो सिंपली यहाँ पे आप मेंशन कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आता है कि आप डिलीवरी कितने दिन में कर देंगे। अगर आप दो दिन में डिलीवरी कर रहे हैं तो यहाँ पे दो दिन में डाल सकते हैं, या फिर जैसे भी आप डिलीवरी कर रहे हैं यहाँ पे डाल सकते हैं। यहाँ पे आप मिनट, आवर्स, डे, मंथ उस हिसाब से चूज़ कर सकते हैं और उसके बाद सिंपली आपको डन पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ से आपका प्रोडक्ट मॉडिफाई हो जाएगा। ऐसे ही आप सारे प्रोडक्ट भी मॉडिफाई कर सकते हैं। अब दोस्तों यहाँ से आपको प्रोडक्ट ऐड करने के बाद ऑप्शन मिलता है share link with your customer, तो सिंपली यहाँ पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद दोस्तों आप अपनी लिंक को कहीं भी शेयर कर सकते हैं। यहाँ पे आप अपनी लिंक को इंस्टाग्राम, व्हाट्सएप, फेसबुक, टेलीग्राम कहीं पे भी शेयर कर सकते हैं और अपने कस्टमर से कनेक्ट हो सकते हैं। दोस्तों यहाँ से आप देख सकते हैं कि मैंने अपने स्टोर को सिर्फ एक क्लिक में अपने व्हाट्सएप पे शेयर कर दिया है। उसके बाद दोस्तों अब बात आती है कि आपका स्टोर कैसा दिखता है, तो उसके लिए सिंपली मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ लिंक पे। लिंक पे क्लिक करने के बाद दोस्तों आप देख सकते हैं कि यहाँ पे मेरा स्टोर ओपन हो गया है। यहाँ पे मैंने दो प्रोडक्ट ऐड किए हैं, तो दोनों प्रोडक्ट यहाँ पे दिखाए जा रहे हैं, जिन्हें आप ईजिली देखिए यहाँ पे क्लिक करके पता कर सकते हैं कि क्या प्रोडक्ट है, अभी स्टॉक में है नहीं है, कितने कलर अवेलेबल हैं। उसके बाद अगर आप इसे बैग में ऐड करना चाहते हैं, मतलब कार्ट में ऐड करना चाहते हैं और बाद में बाय करना चाहते हैं तो ऐड टू कार्ट कर सकते हैं, या फिर अगर इसे अभी आप बाय करना चाहते हैं तो सिंपली यहाँ पे बाय नाउ पे क्लिक करके आप बाय कर सकते हैं। साथ ही साथ अगर अपना बैग देखना चाहते हैं तो उसके लिए सिंपली आपको एक बार बैग पे क्लिक करना है। यहाँ से आपके बैग में जितने भी प्रोडक्ट एडेड हैं वो सारे यहाँ पे आपको अवेलेबल मिलेंगे। उसके बाद दोस्तों आप नीचे की तरफ जाएंगे तो यहाँ पे मिलते हैं आपको ऑल कैटलॉग्स का ऑप्शन। तो यहाँ पे सिंपली आपके सारे कैटलॉग दिखाई देंगे। साथ ही साथ अगर आप अपने स्टोर की लिंक को डायरेक्टली शेयर करना चाहते हैं तो सिंपली यहाँ से लिंक को कॉपी कर सकते हैं या फिर शेयर पे क्लिक करके आप कहीं भी अपनी लिंक को शेयर कर सकते हैं।
अब दोस्तों बात आती है कि अगर आप अपने प्रोडक्ट देखना चाहते हैं कि आपने कितने प्रोडक्ट अपलोड कर दिए हैं अब तक, तो सिंपली यहाँ पे क्लिक करके आप अपने प्रोडक्ट चेक कर सकते हैं। अगर आप और प्रोडक्ट ऐड करना चाहते हैं तो सिंपली यहाँ पे क्लिक करके आप और भी प्रोडक्ट ऐड कर सकते हैं सिर्फ एक क्लिक में। उसके बाद दोस्तों अगर आप अपना नया कैटलॉग बनाना चाहते हैं तो सिंपली यहाँ पे क्लिक करके आप अपना एक नया कैटलॉग भी बना सकते हैं। अगर आप इन प्रोडक्ट पर कोई एक्शन लेना चाहते हैं तो सिंपली यहाँ पर सिलेक्ट करके दोस्तों इन प्रोडक्ट को अगर आप डिलीट करना चाहते हैं या फिर चेंज करना चाहते हैं, कुछ एडिटिंग करना चाहते हैं, तो एक बार में आप इन्हें डिलीट भी कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों अब बात आती है ऑर्डर्स की, तो सिंपली यहाँ पे आपको ऑर्डर पे क्लिक करना है। ऑर्डर पे क्लिक करने के बाद दोस्तों देखिए कि मेरे सामने एक ऑर्डर आया है, यहाँ पे मुझे दीप कालरा ने ऑर्डर किया है। उसके बाद मैं सिंपली इस पर क्लिक करता हूँ। ऑर्डर पे क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे पूरी डिटेल्स आती हैं, ऑर्डर स्टेटस आता है, यहाँ पे न्यू ऑर्डर है। उसके बाद अगर आप इसका पेमेंट स्टेटस चेंज करना चाहते हैं, पेमेंट स्टेटस आप चेंज करना चाहते हैं तो सिंपली यहाँ पे क्लिक करके अगर पेमेंट हो गया है तो इसे फुल्ली पेड कर सकते हैं, या फिर हाफ पेमेंट हुआ है तो पार्शियली पेड कर सकते हैं, और उसके बाद पेमेंट पेंडिंग भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे अभी पेमेंट पेंडिंग का ऑप्शन है क्योंकि मेरा पेमेंट हुआ नहीं है। उसके बाद दोस्तों अगर आप न्यू ऑर्डर देखना चाहते हैं तो सिंपली यहाँ पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करके दोस्तों आप देख सकते हैं कि अभी नया ऑर्डर आया है तो यहाँ पे दिखाई दे रहा है। आपने जितने भी ऑर्डर एक्सेप्ट कर लिए हैं वो यहाँ पे आपको दिखाई देंगे। यहाँ पे क्लिक करके आप एक्सेप्टेड ऑर्डर देख सकते हैं। तो यहाँ पे अभी मैंने कोई भी ऑर्डर एक्सेप्ट नहीं किया है। उसके बाद कितने ऑर्डर पैक्ड हो गए वो यहाँ पे क्लिक करके आपको दिखाई देगा। आपने ऑर्डर का शिपमेंट कितना किया है वो यहाँ पे क्लिक करके आप देख सकते हैं। उसके बाद क्या कोई ऑर्डर कैंसिल हुआ है अगर आप वो देखना चाहते हैं तो सिंपली यहाँ पे क्लिक करके आप पूरे ऑर्डर देख सकते हैं जो भी कैंसिल हो गए हैं। उसके बाद कितने ऑर्डर आपने डिलीवर कर दिए हैं वो यहाँ पे क्लिक करके आप डिलीवर पे क्लिक करके ये भी जान सकते हैं। दोस्तों अपने स्टोर को आप कस्टमर के साथ जब शेयर करते हैं तब आपके स्टोर का जो होम पेज है वो बिल्कुल चेंज हो जाता है। उसके बाद आप देख सकते हैं कि यहाँ पे आपके स्टोर पे कितने व्यूज़ आए हैं यहाँ से पता चलता है। प्रोडक्ट को कितने लोगों ने देखा है, कितनी बार देखा है वो यहाँ पे आपको दिखाई देगा। सेल्स कितनी हुई है वो यहाँ पे आपको दिखाई देगी। टोटल ऑर्डर कितने आए हैं वो यहाँ पे आपको दिखाई देगा। उसके बाद दोस्तों बात आती है सेटिंग की, तो सिंपली यहाँ पे सेटिंग के ऑप्शन में जाने के बाद आप देख सकते हैं अगर आपको कोई परेशानी आ रही तो सिंपली एक क्लिक में आप कस्टमर केयर से चैट कर सकते हैं। अगर आप इन्हें ईमेल करना चाहते हैं तो सिंपली यहाँ पे क्लिक करके ईमेल भी कर सकते हैं। उसके बाद आती है बिजनेस इन्फॉर्मेशन, तो सिंपली आपको यहाँ पे क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपका बिजनेस नेम आता है, यहाँ पे आती है आपके बिजनेस की लिंक। उसके बाद आपका क्या टाइप है बिजनेस का, तो सिंपली यहाँ पे क्लिक करके आप अपना टाइप भी चूज़ कर सकते हैं, जैसे कि आपका रिटेल है, होलसेल है या फिर होम इंडिविजुअल बिजनेस है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आती है बिजनेस कैटेगरी, तो सिंपली यहाँ पे क्लिक करके आप अपनी बिजनेस कैटेगरी को भी चूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने बिजनेस कैटेगरी को चूज़ कर लिया है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आती है करेंसी, तो सिंपली यहाँ पे आपको काफ़ी ज़्यादा करेंसी के ऑप्शन ऑल ओवर सारी करेंसी यहाँ पे आपको अवेलेबल मिलती हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आता है स्टोर डिस्क्रिप्शन, तो सिंपली यहाँ पे क्लिक करके दोस्तों आपको अपने स्टोर के डिस्क्रिप्शन डाल देना है, जैसे कि आपका स्टोर है वहाँ पे क्या-क्या सामान मिलता है, तो सारी चीज़ें यहाँ पे आपको अपडेट कर देनी है। और उसके बाद सिंपली आपको डन पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ मैं डन पे क्लिक कर देता हूँ। डन पे क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आता है option order and delivery setting का, तो सिंपली यहाँ पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद दोस्तों आप देख सकते हैं कि अगर आप अपने ऑर्डर की मिनिमम वैल्यू दिखाना चाहते हैं तो यहाँ पे मिनिमम वैल्यू जो है वो वन रुपीज़ है और मैक्सिमम कितने तक का ऑर्डर हो सकता है, तो यहाँ पे आपने टेन थाउजेंड का ओपन कर रखा है कि दस हज़ार रुपये तक का मैक्सिमम ऑर्डर हो सकता है, जिसे आप घटा बढ़ा सकते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आता है डिलीवरी चार्जेस एप्लीकेबल। अगर आप डिलीवरी चार्जेस लगाना चाहते हैं तो सिंपली यहाँ पे क्लिक करके आपको ओपन कर देना है। उसके बाद डिलीवरी चार्जेस आपको कैसे लेना है, अगर आप एक ऑर्डर पे बीस रुपये लेना चाहते हैं दोस्तों तो यहाँ पे सिंपली क्लिक करके आप बीस रुपये तीस रुपये अपने हिसाब से पैसे ले सकते हैं। और कितने रुपए पे आप डिलीवरी फ्री करेंगे, मतलब आप दो हज़ार रुपये पे डिलीवरी फ्री करना चाहते हैं या एक हज़ार रुपये पे डिलीवरी फ्री करना चाहते हैं तो सिंपली यहाँ पे आप वो भी एडजस्ट कर सकते हैं और उसके बाद सिंपली आपको डन पे क्लिक कर देना है। दोस्तों अगर आप molwol एप्लीकेशन को अपने दोस्तों के साथ शेयर करना चाहते हैं, अपने रिश्तेदारों के साथ शेयर करना चाहते हैं, तो सिंपली यहाँ पे एक क्लिक में आप अपनी molwol एप्लीकेशन को अपने रिश्तेदारों, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर सकते हैं।
तो दोस्तों मैं आशा करता हूं कि अब तक आपने molwol एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लिया होगा। अगर अभी तक आपने molwol एप्लीकेशन को इंस्टॉल नहीं किया है तो देर किस बात की है, जल्दी से मेरे डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक पे क्लिक करके molwol एप्लीकेशन को इंस्टॉल करें और अपनी दुकान को एक ऑनलाइन दुकान बना के अपनी दुकान की इनकम को भी डबल करें। Thank you so much for watching this video.